हाय फ्रेंड्स, आप लोग कैसे हैं? आपका अपना चैनल Sahil Education Point में आपका स्वागत है। आज हम लोग बात कर रहे हैं क्लास ट्वेल्व इंग्लिश है सौ नंबर का। आज का जो चैप्टर होगा वह समरी है sweetest love I do not go, जो कि जॉन डॉन द्वारा लिखित है, एक प्रेम कविता है। उसी का हम लोग समरी आज पढ़ रहे हैं। चलिए दोस्तों हम लोग शुरू करें। दोस्तों चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन का बटन दबा दें, जिससे कि जो भी वीडियो हम अपलोड करें सबसे पहले आप तक पहुंच सके। चलिए दोस्तों हम लोग शुरू करें समरी को। Sweetest love I do not go. Sweetest love I do not go is a love poem written by John Donne. अर्थात sweetest love I do not go John Donne द्वारा लिखित एक प्रेम कविता है। Sweetest love I do not go John Donne द्वारा लिखित एक प्रेम कविता है। Donne was a noted poet of England. Donne England के प्रसिद्ध कवि थे। डॉन इंग्लैंड के प्रसिद्ध कवि थे। He was also a great metaphysical poet. अर्थात वे एक महान आध्यात्मिक कवि भी थे। वे एक महान आध्यात्मिक कवि भी थे। He has written a number of love poems. अर्थात उन्होंने कई प्रेम कविताएं लिखी हैं। In this poem he is showing a real form of true love. अर्थात इस कविता में वह सच्चे प्यार का असली रूप दिखा रहे हैं। The poet further tells that he loves a beautiful lady too much. अर्थात कवि आगे बताते हैं कि वह एक खूबसूरत महिला से बहुत ज़्यादा प्यार करता है। Once he goes to her and tells about his isolation from her. अर्थात एक बार वह उसके पास जाते हैं और उससे अपने अलगाव के बारे में बताते हैं। The lady become shocked and sad when she hears it. अर्थात यह सुनकर महिला हैरान और उदास हो जाती है। यह सुनकर महिला हैरान और उदास हो जाती है।
She is further consoled that love is a way of life. उसे आगे सांत्वना दी जाती है कि प्रेम जीवन का एक तरीका है। It is a heavenly thing, अर्थात यह एक स्वर्गीय चीज है। It does not charge anything in its return, यानी इसके रिटर्न में यह कुछ भी चार्ज नहीं करता है। His journey will be speedy like that of the sun, अर्थात उसकी यात्रा सूर्य की तरह तेज होगी। अर्थात उसकी यात्रा सूर्य की तरह तेज होगी। He will come soon and meet her, वह जल्द ही आएंगे और उससे मिलेंगे। The true love last forever in the world, अर्थात सच्चा प्यार दुनिया में हमेशा के लिए जीवित रहता है। The true lovers are never spared from each other, अर्थात सच्चा प्यार दुनिया में हमेशा के लिए जीवित रहता है। सच्चे प्रेमी कभी एक दूसरे से अलग नहीं होते। The title of the poem is very significant, अर्थात कविता का शीर्षक बहुत महत्वपूर्ण है। It is really showing true love, यह वास्तव में सच्चा प्यार दिखा रहा है। It is one of Donne's a best poems, यह डॉन की सर्वश्रेष्ठ कविताओं में से एक है। चलिए दोस्तों, इसका हिंदी बता दें एक बार पुनः। Sweetest love I do not go John Donne द्वारा लिखित एक प्रेम कविता है। प्रेम कविता है। डॉन इंग्लैंड के प्रसिद्ध कवि थे। वे एक महान आध्यात्मिक कवि भी थे। उन्होंने कई प्रेम कविताएं लिखी हैं। इस कविता में वह सच्चे प्यार का असली रूप दिखा रहे हैं। कवि आगे बताते हैं कि यह एक खूबसूरत कवि आगे बताते हैं कि वह एक खूबसूरत महिला से बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं। एक बार वह उसके पास जाते हैं और उससे अपने अलगाव के बारे में बताते हैं। यह सुनकर महिला हैरान और उदास हो जाती है। उसे आगे सांत्वना दी जाती है कि प्रेम जीवन का एक तरीका है, यह स्वर्गीय चीज़ है, इसके रिटर्न में यह कुछ भी चार्ज नहीं करता। उसकी यात्रा सूर्य की तरह तेज होगी, वह जल्द ही आएंगे और उससे मिलेंगे। सच्चा प्यार दुनिया में हमेशा के लिए जीवित रहता है। सच्चे प्रेमी कभी एक दूसरे से अलग नहीं होते। यही सच्चे प्रेम का वास्तविक स्वरूप है। कविता का शीर्षक बहुत महत्वपूर्ण है। यह वास्तव में सच्चा प्यार दिखा रहा है। यह डॉन की सर्वश्रेष्ठ कविताओं में से एक है। दोस्तों, यह वीडियो आपको कैसा लगा? वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन का बटन दबा दें, जिससे कि जो भी वीडियो हम अपलोड करें सबसे पहले आप तक पहुंच सके। अब हम लोग अगले वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।